हेलो गाइस, तो आज की वीडियो में हम करेंगे JB Gupta का सॉल्यूशन। में करेंगे इलेक्ट्रिकल ट्रांसफार्मर के क्वेश्चन नंबर 76 से लेके 100 तक। ठीक है, देखो अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, तो ऐसे ही मैं आपके जो दूसरे चैप्टर है रिमेनिंग JB Gupta के वो भी सॉल्व करवाता चलूँगा। तो चलिए क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट आपका क्या देखो, the regulation of a transformer in which ohmic loss is one percent of the output, reactance drop is five percent of the voltage when operating at point eight power factor lagging. ठीक है, हमें क्या निकालना है इसमें, रेगुलेशन निकालना है, यानी वोल्टेज रेगुलेशन। मैंने आपको समझाया था वोल्टेज रेगुलेशन क्या होता है। जैसे देखो आपकी ये कोई ट्रांसमिशन लाइन है, ठीक है, सिंपल दो वायर वाली, तो यहाँ से आपको सप्लाई वोल्टेज दे रहे हो वी, ठीक है, और यहाँ पे आपका लोड है, ठीक है। अब देखो आपका ये वायर बहुत बड़ा होगा, ठीक है, ट्रांसमिशन लाइन बहुत बड़ी होती है, तो यहाँ पे कुछ ना कुछ आपका ड्रॉप होता रहेगा, ठीक है। ये जो आप सप्लाई वोल्टेज दे रहे हो इसमें से कुछ ना कुछ यहाँ पे ड्रॉप होता होता जाएगा, ठीक है। तो let's say assume करते, ठीक है, यहाँ पे आपने हंड्रेड वोल्ट दिया, बट यहाँ आपका जो लोड है, ठीक है, इसको सिर्फ एटी वोल्ट ही मिला, ठीक है, किसकी वजह से, because बीच में लाइन में ड्रॉप हो रहे थे, ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या पता चला कि आपकी जो इनपुट सप्लाई है ना, उसका बीस परसेंट तो ये लॉस में ही चला गया, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर सर्किट के लिए वोल्टेज रेगुलेशन कितना हो गया, बीस परसेंट, ठीक है। तो देखो सुनने में ये टर्म बहुत अच्छी लगती है वोल्टेज रेगुलेशन, ऐसा लगता है जितना ज़्यादा उतना अच्छा, ठीक है, सुनने में ऐसा लगता है, बट वोल्टेज रेगुलेशन जितना कम होगा उतना बेटर है, because voltage regulation यहाँ पे जीरो होता, यानी आप अगर जीरो हंड्रेड वोल्ट दे रहे हो तो लोड को पूरा हंड्रेड वोल्ट मिलेगा। क्लियर है, ये वोल्टेज रेगुलेशन का मतलब होता है। तो देखो इस क्वेश्चन में बोला कि आपका जो वोल्टेज रेगुलेशन में जो रेजिस्टेंस है, यानी आर पर यूनिट, ठीक है, परसेंटेज में दिया है यानी कि वो पर यूनिट है, तो ये हो गया वन, ठीक है, और आपका जो एक्स पर यूनिट है ये आपको दे दिया फाइव परसेंट। क्लियर इतना। अब देखो दोनों परसेंटेज में अगर इनको ऐसे का ऐसे यूज़ करेंगे परसेंटेज में तो आउटपुट भी आपको क्या मिलेगा, यानी वोल्टेज रेगुलेशन किस में मिलेगा, परसेंटेज में, ठीक है। और पावर फैक्टर इसने क्या दिया, देखो कॉस फाई ने दे दिया जीरो पॉइंट एट लैगिंग, ठीक है, लैगिंग दिया है। अब देखो सिंपल वोल्टेज रेगुलेशन का फॉर्मूला था voltage regulation equals to R per unit, ठीक है, into cos phi then plus minus X per unit sine phi, ठीक है, सिंपल ये फॉर्मूला है। तो यहाँ पे देखो ये जो प्लस माइनस है ना, तो प्लस तो आपको कब यूज़ करना है, जब आपका लोड इसने है ना लैगिंग दिया हो, ठीक है, और माइनस कब यूज़ करोगे, जब आपका लोड इसने लीडिंग दिया हो। क्लियर है, इस क्वेश्चन में इसने लैगिंग दिया है तो हम प्लस वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे, यहाँ तक ठीक है। अब देखो मेरे को साइन फाइव भी तो चाहिएगा, तो यहाँ से मैं सिंपली अगर फाइव की वैल्यू निकालता हूँ फाइव की, तो वो आ जाएगी देखो कॉस इनवर्स।
ज़ीरो पॉइंट एट, ठीक है। ये वैल्यू आपको याद होनी चाहिए, ठीक है, एंगल की ये आती है thirty six point eight six degree. And आपका देखो डायरेक्ट आप वैल्यू भी याद रख सकते हो, यानी sine thirty six point eight six ये आपका होता है ज़ीरो पॉइंट सिक्स। आप सिंपली डायरेक्ट वैल्यू याद रखो कि कॉस फाइव की वैल्यू अगर पॉइंट एट दी है तो साइन फाइव की होती है पॉइंट सिक्स, ठीक है, ज़्यादा अच्छा रहेगा अगर। तो वोल्टेज रेगुलेशन देखो कितना आ जाएगा, आर है आपका वन परसेंट, कॉस फाइव आपका है पॉइंट एट, लैगिंग के लिए प्लस, एक्स है आपका फाइव परसेंट, साइन फाइव है पॉइंट सिक्स। क्लियर है? सॉल्व करेंगे तो ये हमें मिलेगा थ्री पॉइंट एट परसेंट, यानी आपका वोल्टेज रेगुलेशन कितना होगा थ्री पॉइंट एट परसेंट, यानी कि ए वाला। इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे आप अगर हंड्रेड वोल्ट दे रहे हो तो लोड को कितना मिल रहा है यहाँ पे, सिंपली हंड्रेड में से थ्री पॉइंट एट माइनस कर लो, ठीक है, उतना हमें लोड को मिलेगा। क्लियर है चीज़? Ten K V A four hundred volt slash two hundred volt single phase transformer with a resistance of three percent, reactance of six percent is supplying a current of fifty ampere to a resistive load. The voltage across the load. अब देखो यहाँ पे समझना, ठीक है, देखो ये आपकी प्राइमरी वाइंडिंग है, ठीक है, ये आपकी सेकेंडरी वाइंडिंग, क्लियर। इसने ये दिया है फोर हंड्रेड वोल्ट एंड ये दिया है टू हंड्रेड वोल्ट, यानी कि ये वाली साइड आपकी क्या है, ये आपकी है टू हंड्रेड वोल्ट, यहाँ तो कोई डाउट नहीं। अब इसने देखो बोला यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, एक यहाँ पे रिएक्टेंस है, रेजिस्टेंस दिया थ्री परसेंट, ठीक है, ये दे दिया सिक्स परसेंट, क्लियर है यहाँ तक। अब इसने बोला एक लोड है रजिस्टिव लोड, तो ये मेरा हो गया रजिस्टिव लोड। अब इसने बोला लोड के थ्रू करंट फ्लो हो रहा है फिफ्टी एम्पियर, तो ये लो मेरा हो गया फिफ्टी एम्पियर। अब मेरे को बताना है कि इस लोड के अक्रॉस वोल्टेज कितना होगा, यानी वी एल बताना है। यहाँ तक कोई डाउट नहीं। अब देखो लास्ट क्वेश्चन में मैंने समझाया था, यहाँ से ये टू हंड्रेड वोल्ट है, ठीक है, अब ये टू हंड्रेड पूरा का पूरा तो वी एल के पास जाएगा नहीं, यहाँ पे कुछ ना कुछ ड्रॉप होगा थ्री परसेंट के अक्रॉस और सिक्स परसेंट के अक्रॉस। वो हम कैसे करते हैं, वोल्टेज रेगुलेशन निकाल देते हैं, ठीक है, उससे पता चल जाएगा कि कितना वोल्टेज आपका रेगुलेट हुआ है, ठीक है। तो देखो सिंपल वोल्टेज रेगुलेशन के लिए क्या करेंगे, सिंपली पहले देखते हैं आर को, ठीक है, यानी आर पर यूनिट कितना है थ्री परसेंट, ठीक है, और जो आपका एक्स पर यूनिट है, एक्स पर यूनिट ये है सिक्स परसेंट, ठीक है। अब आपको एक चीज़ नहीं पता, कॉस फाई क्या है, पावर फैक्टर में नहीं पता, तो सिंपली देखो लोड क्या दिया इसने, रजिस्टिव, तो रजिस्टिव लोड का मतलब क्या होता है, पावर फैक्टर यूनिटी, यानी कि वन, ठीक है। अगर कॉस फाई वन है आपका साइन फाई क्या होगा, जीरो, बिकॉज फाई क्या हो जाएगा नाइन्टी डिग्री। तो यहाँ से देखो आप अगर वोल्टेज रेगुलेशन निकालते हो, ठीक है, सिंपल कौन सा लोड है, ये रजिस्टिव लोड है, ठीक है, तो क्या साइन यूज करोगे, पॉजिटिव साइन यूज करोगे, बिकॉज रजिस्टिव के लिए भी आपका रेगुलेशन पॉजिटिव होता है। वोल्टेज रेगुलेशन नेगेटिव कब होगा, जब आपका पावर फैक्टर लीडिंग दिया हो, ठीक है। सिंपली फॉर्मूला होता है देखो R per unit cos phi, ठीक है, plus X per unit sine phi, clear है। तो देखो आर तो आपको दे दिया इसने थ्री, एंड आपका जो कॉस फाई है ये आपका दे दिया वन, एक्स पर यूनिट दे दिया सिक्स, ये दे दिया जीरो, तो ये मिल गया थ्री परसेंट।
यानी कि यहाँ से आप जो भी 200 वोल्ट दे रहे हो इसका 3% तो यहाँ पे ड्रॉप हो जाएगा और बचा हुआ आपको यहाँ पे वी एल पे मिल जाएगा, ठीक है। तो यानी कि वी एल की वैल्यू क्या होगी, वी एल आपका होगा 3% ऑफ, एक सेकेंड, ये आपका हो जाएगा 200 वोल्ट, ठीक है, 200 वोल्ट है आपकी, उसमें से माइनस कर देंगे 3% ऑफ 200, ठीक है, जो भी 200 का 3% होगा उसमें से माइनस कर देंगे, तो ये आपको मिल जाएगा सिंपली 194 वोल्ट, ठीक है, बिकॉज ये जो 3% है ना 200 का, ये आपका आएगा 6 वोल्ट, क्लियर है। तो वी एल कितना आया, यानी लोड को वोल्टेज कितना मिलेगा 194। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपने 200 वोल्ट था आपके सेकेंडरी साइड में, बट लोड को कितना मिला 194, यानी बाकी का वोल्टेज क्या हुआ, ड्रॉप हो गया इनके बीच में, ठीक है। तो ये हम कैसे निकालते हैं, वोल्टेज रेगुलेशन से। The losses in a transformer are copper loss, eddy current loss, hysteresis loss. The constant power loss of the transformer is, कौन से पूछे, कांस्टेंट पावर लॉस। तो देखो जो आपके कांस्टेंट होते हैं ये होते हैं आपके आयरन लॉस, ठीक है। ये किससे बने होते हैं, एक तो एडी करंट लॉस से प्लस हिस्टेरेसिस करंट, हिस्टेरेसिस लॉस से, ठीक है। अब देखो ये जो कांस्टेंट है ना, इनके डिफरेंट डिफरेंट आपको नाम पता होने चाहिए। देखो एक इसको बोलते हैं कांस्टेंट, ठीक है, कोई बोलते हैं इसको आयरन लॉस, कोई इसको बोलते हैं कोर लॉस, ठीक है। तीनों ही इसके नाम है। कांस्टेंट किस लिए बोलते हैं, बिकॉज इनकी वैल्यू लोड के साथ चेंज नहीं होती, ठीक है, इसलिए इनको हम कांस्टेंट लॉस बोलते हैं। तो आपका एडी करंट और हिस्टेरेसिस दोनों ही कांस्टेंट लॉस है, यानी ये ऑप्शन आपका correct answer. On which of the following factor does hysteresis loss depend, यानी हिस्टेरेसिस लॉस आपका किस पे डिपेंड करता है ये बताना है, ठीक है। तो देखो आपने सिंपल हिस्टेरेसिस का फॉर्मूला पढ़ा होगा, बी एच प्रोपोर्शनल टू जो भी मैक्सिमम फ्लक्स डेंसिटी है, ठीक है, उसकी पावर 1.6 इंटू फ्रीक्वेंसी, ठीक है। यानी देखो एक तो आपका बी एम पे डिपेंड करता है और फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है, क्लियर है। और जब आप एडी करंट में देखते हो तो एडी करंट में आता है कि मैक्सिमम फ्लक्स डेंसिटी का स्क्वायर एंड आपका फ्रीक्वेंसी का स्क्वायर एंड थिकनेस का स्क्वायर, ठीक है। तो यानी कि एडी करंट में थिकनेस भी आती है और मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी तो है ही है और फ्रीक्वेंसी भी है, क्लियर है। बट इसमें किसमें पूछा है, हिस्टेरेसिस के लिए पूछा है। तो एक तो फ्लक्स डेंसिटी एंड फ्रीक्वेंसी, यानी फर्स्ट और second correct answer. In the power transformer iron losses remain practically constant from no load to full load. ऐसा क्यों होता है? बिकॉज आपका जो फ्लक्स है ना वो कांस्टेंट रहता है, ठीक है। मैंने ऑलरेडी समझाया था फ्लक्स आपका लोड के साथ चेंज नहीं होता। ऐसे देखो अगर आपका कोई लोड है, ठीक है, वो इंक्रीज हो गया, तो अगर लोड इंक्रीज हो गया इसका मतलब क्या हुआ, इसको अब ज़्यादा करंट चाहिए, ठीक है। तो यानी क्या करेगा, ये प्राइमरी से ज़्यादा करंट मांगेगा। अब जैसे ही प्राइमरी करंट बढ़ा तो इसका मतलब क्या हुआ, प्राइमरी साइड में आपका फ्लक्स बढ़ गया, यानी फाइव वन बढ़ गया, ठीक है। अगर फाइव वन बढ़ा तो आपका जो E two E M F induce हुआ वो बढ़ गया। अब E two E M F बढ़ा तो उसकी वजह से आपका आई टू करंट बढ़ गया, और आई टू करंट किसको जाता है, सिंपली लोड को जाता है, ठीक है। अब आई टू की वजह से आपका आई टू बढ़ गया, ठीक है, जो सेकेंडरी साइड में भी तो फ्लक्स इंड्यूस होगा वो भी बढ़ गया। तो अब आपका जो फाइव वन और फाइव टू ये जो बढ़े, ठीक है, लोड के चेंज होने से इनमें जो चेंज हुआ वो एकदम इक्वल रेशियो में होता है, उस वजह से आपका फ्लक्स जो है वो कांस्टेंट रहता है आपके कोर में, ठीक है। तो आयरन लॉस इस वजह से प्रैक्टिकली कांस्टेंट होते हैं बिकॉज आपका जो कोर फ्लक्स है वो कांस्टेंट रहता है आपके आयरन कोर में। क्लियर है चीज़? In a power transformer if in place of sinusoidal wave a peak wave voltage is fed to the primary, ठीक है, तो क्या होगा? तो देखो ये एक्चुअली प्रैक्टिकली ऑब्जर्व किया हुआ है, ठीक है, प्रैक्टिकली एक्सपेरिमेंट किया था कि आपका जो ट्रांसफार्मर है उसमें हमने साइनोसॉइडल वेव नहीं दी और एक पीक वोल्टेज दे दी, ठीक है। तो इस केस में क्या होता है कि आपके जो आयरन लॉसेस होते हैं वो हमें कम मिलते हैं, बिकॉज देखो आप जब नॉर्मली लॉसेस का फॉर्मूला देखते हो हिस्टेरेसिस और एडी करंट लॉस का, तो उसमें आपका स्टाइनमेंस कांस्टेंट आता है एक, ठीक है, टर्म आती है आपने पढ़ी होगी। तो उसमें देखो जब वेव ही चेंज कर देते हो तो उसमें एक वेव का एक और फैक्टर कनेक्ट हो जाता है, ठीक है, तो उसकी वजह से जो आयरन लॉसेस होते हैं वो लेस होते हैं, ठीक है। इसके लिए आप नेट पे पढ़ सकते हो इसके लिए, ठीक है, ये प्रैक्टिकली ऑब्जर्व किया हुआ है। The full load copper loss and iron loss of a transformer are 6400 watt and 5000 watt respectively. The copper loss and iron loss at half load will be. अब देखो मैंने आपको बताया था कि जो आपका आयरन लॉस होता है यानी पी आई, ठीक है, ये क्या है, इसको क्या बोलते हैं हम, कांस्टेंट लॉस बोलते हैं, कांस्टेंट लॉस। अब ऐसा क्यों बोलते हैं? बिकॉज ये आपका लोड के साथ चेंज नहीं होता, because not change with load, ठीक है। तो देखो इसने हमें आयरन लॉस कितने दिए, इसने हमें दिए दिया आयरन लॉस, ये दिए इसने देखो 5000 वॉट, ठीक है, ये हमें दे दिए at full load, full load, clear है। पूछा कहा है हमें आयरन लॉस, इसने बोला हाफ लोड पे निकालो, तो क्या होंगे, सेम ही रहेंगे बिकॉज ये लोड पे डिपेंड ही नहीं करता। चाहे इसने हाफ लोड पे पूछा होता या फिर थ्री बाय फोर पे पूछा होता, यानी seventy five percent of full load पे पूछा होता, फिर भी ये क्या होता, सेम ही रहता, ठीक है, हाफ लोड पे भी यही रहेगा। तो एक आंसर तो आपका आ गया, ठीक है। तो देखो इसका आप आगे अगर कैलकुलेट भी नहीं करते तो भी आपका आंसर आ जाता है, बिकॉज एक ही ऑप्शन है जिसमें आपका आयरन लॉस फाइव थाउजेंड दिया हुआ है, ठीक है। तो ये तो हो गई हमारा आयरन लॉस की बात। अब देखो कॉपर लॉस में क्या होता है, यानी कि पी सी यू, ठीक है। तो देखो सिंपल फॉर्मूला याद रखो अभी तो, एट एनी लोड, ठीक है, और एनी लोड में कौन सा, लेट्स से आपका लोड क्या है, एक्स लोड है, ठीक है। तो इस केस में आपको कॉपर लॉस कैसे निकालोगे, सिंपली जो भी लोड है उसका स्क्वायर कर दो और उसको मल्टीप्लाई कर दो जो भी कॉपर लॉस आपको फुल लोड पे दिया है।
full load, ठीक है। ये सिंपल आपको फॉर्मूला याद रखना है। तो इसमें देखो आपको अगर फुल लोड पे पूछे और किसी पर्टिकुलर लोड पे दे दे तो भी आप निकाल सकते हो, और अगर फुल लोड का दे दे और किसी पर्टिकुलर लोड पे पूछा है तो भी निकाल सकते हो, ठीक है। तो देखो यहाँ पे मेरे को बोला है कि पी सी यू यानी कॉपर लॉस निकालो एट वन बाई टू, ठीक है, यानी हाफ लोड पे यानी वन बाई टू हो गया। तो एक्स की वैल्यू यहाँ पे मैं रख देता हूँ सिंपली वन बाई टू, ठीक है, इसका स्क्वायर कर देता हूँ into P C U at full load कितना दिया मेरे को सिक्सटी फोर हंड्रेड, ये मेरा हो गया सिक्सटी फोर हंड्रेड, ठीक है। इसको सॉल्व करूँगा कितना आएगा देखो, ये आपको हो जाएगा sixty four hundred divided by four, तो ये मेरे को मिलेगा सिक्सटीन हंड्रेड वॉट, यानी कि मेरा कॉपर लॉस जो है हाफ लोड पे कितना हो जाएगा सिक्सटीन हंड्रेड वॉट। इसलिए हम बोलते हैं कि जो आपका कॉपर लॉस है ये लोड पे डिपेंड करता है, ठीक है। देखो आपने जैसे ही लोड को कम किया आपका कॉपर लॉस कम हो गया, क्लियर है। पहले कितना था सिक्सटी फोर हंड्रेड जो कि फुल लोड पे था, और हाफ लोड पे सीधा कितना हो गया वन बाय फोर हो गया इसका, ठीक है, यानी सिक्सटीन हंड्रेड वॉट, यानी डी ऑप्शन आपका correct answer. If the frequency of input voltage of a transformer is increase keeping the magnitude of voltage unchange, क्या बोला है देखो इसने, इफ द फ्रीक्वेंसी, हाँ ठीक है, चलो देखो इसने बोला कि जो फ्रीक्वेंसी है इसको हमने बढ़ा दिया, ठीक है, और जो आपका वोल्टेज है इसको हमने सेम रखा, ठीक है, इस साइन का मतलब है सेम है, इसमें कुछ चेंज नहीं किया, ठीक है। तो देखो यहाँ से अगर आप समझते हो वी बाय एफ, ठीक है। अब देखो इसने बोला कि फ्रीक्वेंसी को बढ़ा दिया, ये हमें ऐसे कर दिया, तो इसका मतलब क्या हुआ, वी बाय एफ क्या हुआ, चेंज हो गया ना, यानी कि नॉट सेम. क्लियर है ये चीज़। ऐसा अज्यूम करके चलो कि पहले थी वी बाय एफ, उसके बाद में हमने ये मॉडिफिकेशन किया, तो दोनों केस में वी बाय एफ आपका डिफरेंट है। तो इस केस में जो रिलेशन रहता है, तो देखो मैंने ऑलरेडी बहुत बार बता दिए, एडी करंट तो होता है आपके वोल्टेज के प्रोपोर्शनल, ठीक है, और जो हिस्टेरेसिस लॉस होता है पी एच, वो प्रोपोर्शनल होता है देखो वोल्टेज की पावर वन पॉइंट सिक्स, ठीक है, डिवाइडेड बाय फ्रीक्वेंसी की पावर ज़ीरो पॉइंट सिक्स। क्लियर है चीज़। तो देखो ये एडी करंट तो फ्रीक्वेंसी वोल्टेज पे डिपेंड कर रहा है, वोल्टेज ने हमने वोल्टेज को हमें रखना है कांस्टेंट, ठीक है, तो एडी करंट भी क्या रहेगा कांस्टेंट, यानी रिमेन सेम, जो पहले था वही रहेगा। यहाँ पे देखो फ्रीक्वेंसी को बढ़ा दिया तो हिस्टेरेसिस लॉस क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है, यानी कि पी ई तो आपका सेम और पी एच आपका डिक्रीज, डिक्रीज। क्लियर है। तो आंसर देखो कौन सा हो जाएगा, hysteresis loss will decrease but eddy current loss will remain unchange, यानी डी ऑप्शन आपका correct answer. Open circuit test in a transformer is perform with, ठीक है, तो देखो यहाँ पे कुछ चीज़ें मैं आपको बताता हूँ ये जो बहुत इंपॉर्टेंट रहती है ओपन सर्किट से रिलेटेड, ठीक है। तो ओपन सर्किट में क्या आता है, ये हम परफॉर्म करते हैं आयरन लॉस को निकालने के लिए, ठीक है। आयरन लॉस मतलब eddy current loss plus hysteresis loss, ठीक है, ये बेसिक चीज़ है। अब देखो यहाँ पे इस लॉस को हम बोलते हैं आयरन लॉस।
कांस्टेंट लॉस, कांस्टेंट क्यों बोलते हैं ये चीज़ मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है, एंड कोर लॉस, ये तीनों ही इसके नाम है। अब देखो ये टेस्ट परफॉर्म कैसे होता है, ये आपका होता है अमीटर जो करंट को मेजर करता है, ये आपका होता है वोल्ट मीटर, ठीक है। देन यहाँ पे हम लगाते हैं एक वोल्ट मीटर कनेक्ट, तो ये वोल्ट मीटर की करंट कॉइल, देन ये आपकी वोल्ट मीटर की पोटेंशियल कॉइल, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये हो गई प्राइमरी वाइंडिंग, ये आपकी हो गई सेकेंडरी वाइंडिंग, यहाँ तक ठीक है। अब देखो हम क्या करते हैं, सेकेंडरी टर्मिनल को ओपन करते हैं बिकॉज ये ओपन सर्किट टेस्ट है। अब यहाँ पे ये पूछा जाता है पहला क्वेश्चन कि कौन सी वाइंडिंग को हम ओपन रखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी ओपन होती है हाई वोल्टेज वाइंडिंग, ठीक है, और ये आपकी होती है लो वोल्टेज वाइंडिंग। ऐसा क्यों करते हैं वो भी मैं बताऊंगा। देखो आपको अभी ये आपका हो गया W one watt meter, sorry simple W, ठीक है। तो ये आपका हो गया वी वन, ये आपका हो गया आई वन। यहाँ तक चीज़ क्लियर है ये। अब देखो इसको अच्छे से समझते हैं। ये क्या है बेसिकली एक ओपन सर्किट है, ठीक है। तो ओपन सर्किट में करंट कौन सा फ्लो होगा, आई नॉट, ठीक है। इसकी वैल्यू क्या होती है, two to three percent of full load current, ठीक है इतना। अब जरा सोचिए, ये जो आपका प्राइमरी सर्किट है, यहाँ पे ये वाट मीटर रीड करेगा कोर लॉस को। तो देखो सिंस हम लो वोल्टेज साइड की तरफ परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है, तो लो वोल्टेज साइड की तरफ परफॉर्म करें, इसका मतलब क्या हुआ कि आपका जो वोल्टेज है वो तो लो है, ठीक है, और जो करंट है वो क्या है, हाई। लो वोल्टेज साइड का मतलब ये तो होता है कि वोल्टेज लो होगा और करंट हाई होगा। अब देखो करंट हाई है, क्यों हाई होना चाहिए करंट यहाँ पे, बिकॉज देखो आपका ये वाट मीटर मेजर क्या करेगा, आई नॉट करंट को मेजर करेगा, बिकॉज आई नॉट को लेगा, ठीक है, और वी वन को लेगा, देन उनको उनको मल्टीप्लाई करके आपको कोर लॉस देगा, ठीक है, सिंपल पावर वाला फॉर्मूला। तो यहाँ पे देखो ये जो आई नॉट है ये होता है two to three percent of full load current, यानी फुल लोड करंट का दो से तीन परसेंट ही होता है। तो ऑब्वियस बात है अगर यहाँ पे ये करंट लो होता, यानी आप अगर हाई वोल्टेज साइड की तरफ परफॉर्म करते हैं तो करंट यहाँ पे क्या होता है, लो। अब करंट पहले से ही लो है, देन उसका आप टू टू थ्री परसेंट और लो करते हैं, ठीक है, तो वो वैल्यू बहुत कम हो जाती, ठीक है। और उसको जब आपको मेजर करना होता है ना, तब आपके जो इंस्ट्रूमेंट लगाने होते हैं, यानी इक्विपमेंट्स, अमीटर, वाट मीटर, ठीक है, वोल्ट मीटर, ये सब बहुत सेंसिटिव चाहिए होते हैं हमें, ठीक है, बिकॉज बहुत छोटी वैल्यू होती है वो करंट की, आई नॉट की, ठीक है, उसको मेजर करने में बहुत प्रॉब्लम होती है। तो हमने क्या किया, इसको लो वोल्टेज साइड की तरफ परफॉर्म कर रहे हैं, जिससे वोल्टेज तो लो, करंट हाई। अब सिंस करंट हाई है तो इसका टू टू थ्री परसेंट जो आएगा वो अफोर्डेबल वैल्यू, ऐसी वैल्यू आएगी जो सिंपल नॉर्मल इंस्ट्रूमेंट से हम मेजर कर सकते हैं, ठीक है, यानी कि ज़्यादा सेंसिटिव इंस्ट्रूमेंट हमें नहीं लगाने पड़ेंगे, क्लियर है। तो इसलिए हम इसको कहाँ परफॉर्म करते हैं, लो वोल्टेज की साइड। बट अब ऐसा नहीं है कि आप इसको हाई वोल्टेज साइड की तरफ परफॉर्म नहीं कर सकते, कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट जो आपके फिर इंस्ट्रूमेंट होंगे ना, उनकी जो रेटिंग होगी, ठीक है, वो बहुत सेंसिटिव चाहिएगी आपको, ठीक है, क्यों चाहिएंगे वो आप समझ गए होंगे। तो देखो यहाँ पे ये तो हो गया लो वोल्टेज साइड वाला। अब देखो ये आपका क्या है, एक तरह से आई नॉट करंट यानी नो नो लोड वाला है। तो नो लोड पे जो कॉस फाई होता है, कॉस फाई कितना होता है मैंने बताया था आपको, पॉइंट वन से लेके पॉइंट टू। अब यानी कॉस फाई बहुत कम होता है, उस वजह से जो आपका वॉट मीटर है, ठीक है, ये कैसा होगा basically low watt low power factor watt meter, low power factor watt meter, clear. यानी आपका वॉट मीटर कैसा कैसा होना चाहिए, लो पावर फैक्टर वाला, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको पता होने चाहिए, ठीक है, रटने की कोई ज़रूरत नहीं है, चीज़ों को समझ लो तो आपको याद रहेगी। तो ये बेसिकली परफॉर्म कहाँ होता है, अपने रेटेड वोल्टेज पर, ठीक है, यानी जो रेटिंग रेटेड वोल्टेज है ट्रांसफार्मर की उस पर ओपन सर्किट परफॉर्म होता है। और जो शॉर्ट सर्किट टेस्ट होता है वो होता है फ्रैक्शन ऑफ रेटेड वोल्टेज, यानी जो भी आपकी इनपुट वोल्टेज है उसके कुछ फ्रैक्शन पे होगा, ठीक है, पूरा का पूरा इनपुट में नहीं देते। तो open circuit test on a transformer is usually perform by exciting the low voltage winding. This is because, ऐसा हम क्यों करते हैं, तो मैंने आपको समझाया ना कि it draws large no load current which can be conveniently measure, यानी आराम से उसको आप मेजर कर सकते हो, ज़्यादा आपको जो इक्विपमेंट्स है वो आपके सेंसिटिव नहीं चाहिएंगे, ठीक है, बिकॉज आई नॉट बहुत कम होता है, ठीक है, ये लास्ट क्वेश्चन में मैं समझा चुका हूँ। Consider the following statement, the open circuit test in a transformer can be use to obtain. Open circuit transformer से आप क्या क्या ऑब्टेन कर सकते हो ये पूछा है, ठीक है। तो देखो इसमें सिंपली ये आपका होता है शंट ब्रांच, ठीक है, ये आपका होता है एक्स एम, ये कुछ इस टाइप का रहता है, ठीक है, आपकी ब्रांच। तो देखो इसमें क्या है, ये होता है आपका आर डब्ल्यू, ये होता है एक्स एम, ये होता है आपका एक्साइटिंग करंट यानी आई नॉट, ठीक है, ये आपका आई डब्ल्यू, ये आपका आई एम और ये वी वन वोल्टेज। तो इसमें देखो ये आपका होता है, ठीक है, core loss, core loss component, ठीक है। तो ओपन सर्किट टेस्ट से आप ये वैल्यू निकालते हो, ठीक है, कोर लॉस निकालते हो। अब आपके पास अगर कोर लॉस आ गया तो आप इजीली आई नॉट को निकाल सकते हो, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बिकॉज आपको इनपुट वोल्टेज पता है, ठीक है, कोर लॉस पता है, तो आई नॉट बहुत ईजिली निकल जाएगा। यानी कि कोर लॉस और मैग्नेटाइजिंग ऑफ एक्साइटिंग करंट ये दोनों हम निकाल सकते हैं ओपन सर्किट टेस्ट से, यानी सी ऑप्शन आपका correct answer. Consider the following losses for a short circuit test on a transformer. तो देखो पहले मैं आपको शॉर्ट सर्किट टेस्ट का कुछ बता देता हूँ, ठीक है, डिटेल। देखो यहाँ पे क्या रहता है, इससे हम निकालते हैं कॉपर लॉस, कॉपर लॉस, ठीक है, कॉपर लॉस निकालने के लिए हम शॉर्ट सर्किट टेस्ट यूज़ करते हैं, ठीक है इतना। अब देखो इससे हम वोल्टेज रेगुलेशन भी निकाल सकते हैं, वोल्टेज रेगुलेशन, ठीक है, बिकॉज शॉर्ट सर्किट टेस्ट से हमें आपका जो रेजिस्टेंस होता है, ठीक है, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस और इक्विवेलेंट रिएक्टेंस दोनों मिल जाते हैं, जिससे हम वोल्टेज रेगुलेशन ईजिली निकाल सकते हैं। देखो इसका जब सर्किट बनाते हो कुछ इस टाइप का होता है ये, देखो ये आपका अमीटर, ये आपका वोल्ट मीटर, ठीक है, ये आपका करंट कॉइल, ये आपकी पोटेंशियल कॉइल।
देन ये आपकी प्राइमरी वाइंडिंग, देन ये आपकी सेकेंडरी वाइंडिंग, देन ये जो सेकेंडरी टर्मिनल है इसको हम क्या करते हैं, शॉर्ट करते हैं, ठीक है। शॉर्ट सर्किट टेस्ट है इसलिए इसको शॉर्ट कैसे करते हैं हम, एक थिक कंडक्टर से, ठीक है। तो शॉर्ट कर दिया हमने। अब देखो यहाँ पे क्या होता है, पहला क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सी वाइंडिंग की तरफ हम शॉर्ट सर्किट टेस्ट को परफॉर्म करते हैं। तो ये आपकी होती है हाई वोल्टेज और ये आपकी होती है लो वोल्टेज, यानी शॉर्ट किसको करते हैं, लो वोल्टेज वाइंडिंग को शॉर्ट करते हैं, ठीक है। ये आपका है वाट मीटर डब्लू, ठीक है, ये आपका वी वन वोल्टेज, ये आपका आई वन। यहाँ तक क्लियर है आपका। अब देखो यहाँ पे क्या होता है, पहला क्वेश्चन क्या पूछता है, कहाँ परफॉर्म होता है, तो perform on perform on high voltage and perform on high voltage, ठीक है। और शॉर्ट सर्किट किसको करते हैं, लो वोल्टेज साइड को, low voltage side short circuit. तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लो वोल्टेज साइड को शॉर्ट करते हैं, ठीक है। और सारे इक्विपमेंट कहाँ कनेक्टेड होते हैं, हाई वोल्टेज साइड की तरफ। Equipments equipment connected connected on high voltage side, ठीक है। अब ऐसा कंपलसरी नहीं है कि इसको हमें हाई वोल्टेज साइड की तरफ भी परफॉर्म करना है, ठीक है। लो वोल्टेज साइड की तरफ भी कर सकते हो, बट प्रीफर हम इसको करते हैं, ठीक है। जैसे मैंने ओपन सर्किट में आपको समझाया था ना, वैसे यहाँ पे ये भी है। क्लियर है ये चीज़। देखो और क्या हो सकता है इसमें, हाँ एक और पॉइंट, ये आपका बेसिकली ऑपरेट होता है, ठीक है, या फिर परफॉर्म होता है, perform at perform perform at fraction of rated voltage, rated voltage, यानी कि जो भी आपका ट्रांसफार्मर है, ठीक है, उसका कुछ ना कुछ रेटेड वोल्टेज होगा, उस रेटेड वोल्टेज के कुछ ना कुछ फ्रैक्शन पे, यानी वो पूरा का पूरा रेटेड वोल्टेज नहीं, उसका कुछ पार्ट, उतने पे ही आपका ये शॉर्ट सर्किट टेस्ट परफॉर्म होता है और आपका ये फुल लोड करंट पे ट्रांसफर मतलब परफॉर्म होगा, ठीक है। तो इसका तो आंसर क्या हो जाएगा, कॉपर लॉस, यानी ये ऑप्शन आपका correct answer. In the transformer which of the following statement is valid, कौन सा इनमें से वैलिड है ये बताना है, ठीक है। जो पहला क्या बोला, in an open circuit test copper losses are obtained while short circuit test core loss are obtained, गलत है, ठीक है। In an open circuit test current is drawn at higher power factor, गलत है, बिकॉज ओपन सर्किट टेस्ट में आपको पावर फैक्टर कितना होता है, बहुत कम, पॉइंट वन से point two. In a short circuit test current is drawn at zero power factor, यह भी गलत है, ठीक है। In an open circuit test current is drawn at low power factor, एकदम सही है, क्लियर है। यानी ओपन सर्किट में आपका जो पावर फैक्टर होता है वो जीरो पॉइंट वन से जीरो पॉइंट टू होता है, ठीक है। ये सब चीज़ें मैं आपको ऑलरेडी समझा चुका हूँ।
कंसीडर द फॉलोइंग टेस्ट, ठीक है, load test, short circuit test, open circuit test, retardation test. Which of the following above test are conducted for the determination of voltage regulation. ये आपका होता है शॉर्ट सर्किट टेस्ट, ठीक है, बिकॉज देखो आपका जो वोल्टेज रेगुलेशन होता है, ठीक है, तो आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा R O one I one cos phi, ठीक है, plus minus X O one into I one sine phi V two dash, ठीक है। अब ये जो वैल्यू है ना आपकी R O one X O one, ठीक है, ये सब आपके शॉर्ट सर्किट टेस्ट से मिलती है, तो इसकी मदद से हम इजीली वोल्टेज रेगुलेशन को निकाल सकते हैं। क्लियर है चीज़? तो देखिए अगला question, when no load test is carried out on high voltage side of thousand volt slash hundred volt, यानी कि यहाँ पे हाई वोल्टेज क्या है, थाउजेंड वोल्ट, ठीक है, इस साइड हमारा टेस्ट परफॉर्म हो रहा है। Single phase transformer with hundred volt winding open, the low volt the watt meter reads one one zero watt. If the test is repeated on low voltage side with thousand volt winding open, the watt meter will read. Test कौन सा परफॉर्म हो रहा है, नो लोड, ठीक है, यानी कि आपका ये क्या देगा, कोर लॉस, ठीक है, वो देगा एडी करंट प्लस हिस्टेरिसिस का सम, यानी वाट मीटर क्या रीड करेगा, इस पी आई को रीड करेगा, ठीक है। तो इसने बोला देखो ये आपकी प्राइमरी वाइंडिंग, ये आपकी सेकेंडरी वाइंडिंग, thousand volt hundred volt, ठीक है। तो यहाँ से जब हम मेजर करेंगे, ठीक है, तब तो आपका जो वाट मीटर रीड है वो कर रहा है आपका वन टेन वाट, ठीक है। अब इसने बोला कि ये सेम अगर हम टेस्ट परफॉर्म कराएं यहाँ से, ठीक है, हंड्रेड वोल्ट की तरफ से, तब आपका जो पी आई है वो क्या होगा, ये हमें पूछा है, ठीक है। बट देखो जब भी आप वोल्टेज को चेंज करते हो, ठीक है, ओपन सर्किट टेस्ट में, तो आपके लॉसेस पे फ़र्क नहीं आता, बिकॉज ये दोनों जो लॉसेस हैं पी ई, ये भी आपका फ्रीक्वेंसी डिपेंडेंट है, तो ये भी आपका फ्रीक्वेंसी डिपेंडेंट है, क्लियर है। तो सिंस फ्रीक्वेंसी में यहाँ पे कोई चेंज नहीं हो रहा, तो आपका आंसर तो सेम ही रहना है, ठीक है, जो यहाँ से कर रहे हो वही आपका इसी में भी आना है, यानी कि आंसर तो आपका वन टेन वॉट होगा। यहाँ तक क्लियर है। अब देखो यहाँ पे समझना, ठीक है, आई नॉट आपका क्या होता है, two to three percent of full load current, clear है। अगर आप इस टेस्ट को परफॉर्म करते हो, परफॉर्म ऑन थाउजेंड वोल्ट, ठीक है, जो आपकी थाउजेंड वोल्ट साइड है उस साइड आप अगर इस टेस्ट को परफॉर्म करोगे ना, तो देखो आपको क्या होगा, वोल्टेज क्या है इस केस में बहुत ज़्यादा, ठीक है, जो फुल लोड करंट होगा वो क्या होगा, कम होगा, क्लियर है। अगर फुल लोड कम करंट कम है तो जो आपका आई नॉट है वो और कम होगा, तो देखो आई नॉट क्या होता है, two to three percent of full load current. अगर फुल लोड करंट वैसे ही कम है, इसका टू टू थ्री परसेंट तो और इससे भी कम होगा, ठीक है। और जो आपका नो लोड टेस्ट है उस पर आपका मेजर करता है पावर, ठीक है। पावर किसकी मदद से मेजर करता है, वॉट मीटर। वॉट मीटर क्या करेगा, एक तो इस आई नॉट को लेगा और जो आपका वोल्टेज है उसको लेगा, ठीक है, उन दोनों से आपकी पावर निकालेगा। तो आई नॉट की वैल्यू बहुत कम है, इसलिए अब जो आपका इक्विपमेंट होगा, ठीक है, equipment equipment should be sensitive, sensitive यानी देखो इतना कम करंट है, इस कम करंट को मेजर करने के लिए जो आपको इक्विपमेंट चाहिएगा वो बहुत सेंसिटिव चाहिएगा, ठीक है, यानी थोड़ी सी छोटी से छोटी वैल्यू को भी वो मेजर कर सके। तो ऐसे जो इक्विपमेंट्स होते हैं वो बहुत महंगे आते हैं, ठीक है, एक्सपेंसिव होते हैं। तो देखो अगर हम इस सेम टेस्ट को परफॉर्म करते हैं हंड्रेड वोल्ट पे, परफॉर्म ऑन हंड्रेड वोल्ट यानी कि लो वोल्टेज साइड, ठीक है, तो लो वोल्टेज साइड अगर परफॉर्म करेंगे तो वोल्टेज आपका कम, ठीक है, और जो I F L है ये आपका ज़्यादा, ठीक है, तो आई नॉट भी आपका ज़्यादा होगा, ठीक है, two to three percent I F L का, इससे ये ज़्यादा मिलेगा हमें। तो इस केस में नॉर्मल रेटिंग का, ठीक है, इक्विपमेंट चल जाएगा। नॉर्मल रेटिंग इक्विपमेंट कैसे, देखो वाट मीटर कैसे मेजर करेगा, इस आई नॉट को और इस वी को यूज़ करके। वी की वैल्यू कितनी है, हंड्रेड वोल्ट है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है हंड्रेड वोल्ट। तो ऐसा इक्विपमेंट जो हंड्रेड वोल्ट को मेजर करता है वो आराम से मिल जाता है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती, ज़्यादा महंगा भी नहीं आता, ठीक है। और जो आई नॉट है इसकी वैल्यू ऑब्वियसली अब ज़्यादा है पहले केस के कंपेयर में, ठीक है, तो आई नॉट की वैल्यू भी आपकी ठीक है यहाँ पे। तो इन दोनों का हम वाट मीटर से रीड कर सकते हैं ईजिली, ठीक है। तो जो इंस्ट्रूमेंट हम जब लगाओगे इक्विपमेंट, उसकी जो रेटिंग है, ठीक है, वो ज़्यादा अपने को कम नहीं चाहिएगी, ठीक है, बिकॉज फर्स्ट केस में हमें उनकी रेटिंग जो चाहिए थी वो बहुत कम चाहिए थी, यानी वो इक्विपमेंट सेंसिटिव होने चाहिए थे, यानी कम से कम रीडिंग भी हो उसमें अगर थोड़ा सा भी डिफरेंस आए तो उसको मेजर कर सके। बट जब लो वोल्टेज की साइड परफॉर्म करते हो तब ऐसा आपका कुछ नहीं होता, ठीक है। तो देखो अगर थाउजेंड वोल्ट पे परफॉर्म करोगे तो वो आपको महंगा पड़ेगा वो टेस्ट, ठीक है, लो वोल्टेज साइड करोगे तो वो टेस्ट आपको सस्ता पड़ेगा, ठीक है, और आपका वैल्यू भी सेम देगा। यानी कि अगर इस केस में लॉसेस आपके आयरन लॉस पी आई है तो इस केस में भी आपके पी आई ही आएंगे, ठीक है, बिकॉज आपका फ्रीक्वेंसी में फिलहाल कोई चेंज नहीं हो रहा, और ये लॉसेस जो होते हैं कोर लॉस, ये आपके फ्रीक्वेंसी डिपेंडेंट है। क्लियर है चीज़। It is desire to measure parameter 230 volt 115 volt 2 kVA single phase transformer. The following watt meter are available in laboratory W1, W2, W3, W4. The wattmeter used in open circuit test and short circuit test of the transformer will respectively. अब देखो जो ओपन सर्किट टेस्ट होता है, ठीक है, ये आपका कहाँ परफॉर्म होता है, मैंने बताया था रेटेड वोल्टेज, ठीक है, रेटेड वोल्टेज पे, क्लियर है। और आपका जो वाट मीटर चाहिए होता है ओपन सर्किट टेस्ट के लिए वो कैसा चाहिए होता है, low power factor watt meter, low power factor watt meter, because since इसको आप ओपन सर्किट में परफॉर्म करवा रहे हो, ठीक है, तो ओपन सर्किट में जो पावर फैक्टर होता है cos phi naught, cos phi naught, इसकी वैल्यू बहुत कम होती है, पॉइंट वन से लेके पॉइंट टू, ठीक है। तो आपको ओपन सर्किट टेस्ट के लिए कैसा वाट मीटर चाहिएगा, जो आपका रेटेड वोल्टेज पे परफॉर्म करे और आपका पावर फैक्टर उसका लो। तो देखो अगर ट्रांसफार्मर का रेटेड वोल्टेज देखते कितना है, टू थर्टी वोल्ट, ठीक है, यहाँ पे तो सिंस टू थर्टी वोल्ट है तो यहाँ पे देखो सबसे क्लोज क्या है, टू फिफ्टी है, ठीक है। तो सिंपली क्या कर सकते हैं, टू फिफ्टी वोल्ट, ठीक है, एंड आपका लो पावर फैक्टर, ठीक है, और करंट ऑलरेडी आपका देखो ये क्या है, कम ही है, ठीक है। और शॉर्ट सर्किट टेस्ट देखते हो तो ये आपका था fraction of rated voltage, fraction of rated voltage, यानी जो भी आपका ट्रांसफार्मर का रेटेड वोल्टेज है उसकी कुछ पर्टिकुलर फ्रैक्शन पे ये काम करता है, ठीक है। और पावर फैक्टर इस केस में हाई होता है, हाई पावर फैक्टर, ठीक है। तो देखो जो हमें वाट मीटर चाहिएगा कैसे चाहिए था, जो इस वोल्टेज है रेटेड वोल्टेज टू थर्टी, इसके फ्रैक्शन पे काम करे, ठीक है, और पावर फैक्टर उसका हाई हो। तो यहाँ पे देख सकते हो ये उसका फ्रैक्शन, ठीक है, और यहाँ पे ये ये हो गया आपका टेन एम्पियर करंट, बिकॉज देखो fraction of rated voltage and and यहाँ पे लिख सकते हो रेटेड करंट, यानी रेटेड करंट पे ये परफॉर्म होता है, क्लियर है। और ये परफॉर्म होता है नो लोड करंट पे, नो लोड करंट, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पे ये रेटेड करंट पे परफॉर्म होता है, ये नो लोड करंट पे परफॉर्म होता है। तो रेटेड करंट हमेशा ज़्यादा होगा तो टेन एम्पियर वाला लेके चलेंगे, बिकॉज यहाँ पे क्या है फाइव एम्पियर है, फाइव से ज़्यादा कितना होगा टेन, तो रेटेड करंट हमेशा ज़्यादा होता है। ये हो गया हाई पावर फैक्टर, यानी डब्ल्यू टू और डब्ल्यू थ्री। तो डब्ल्यू टू तो आपका होगा ओपन सर्किट के लिए, डब्ल्यू थ्री आपका होगा शॉर्ट सर्किट के लिए। In hundred K V A eleven hundred slash two twenty volt fifty hertz single phase transformer with two thousand turns on high voltage side, the open circuit test result gives 220 volt 91 ampere 5 kilowatt on low voltage side. The core loss component of the current is approximately, core loss component निकालना है, ठीक है। तो देखो कोर लॉस कंपोनेंट मैंने आपको बहुत बार बताया हूँ क्या होता है, सिंपली जो आर डब्ल्यू वाला होता है वो आपका कोर लॉस कंपोनेंट होता है, ये आपका, ठीक है। तो देखो इसमें ये जो आर डब्ल्यू है ये रेस्पॉन्सिबल होता है कोर लॉस के लिए, क्लियर है चीज़। ये आपका मैग्नेटाइजिंग करंट, ये आपका आई डब्ल्यू, ये आपका आई वन, ठीक है। इसके अक्रॉस हम जो आपकी सप्लाई वोल्टेज होती है वो होती है। तो इस क्वेश्चन में तो दिए इसने वन हंड्रेड, इलेवन हंड्रेड।
इलेवन हंड्रेड। क्या क्लियर है ये? अब देखो यहाँ पे तो सिंपली सॉल्व करते हैं, ठीक है। आयरन लॉस इसने क्या दे दिया, पी आई, यानी इसने देखो ये वाला जो डेटा दिया ना, ये आपके किसका है, ओपन सर्किट टेस्ट का है, ठीक है। तो इसने बोल दिया आयरन लॉस तो आपका है फाइव थाउजेंड, ठीक है, फाइव थाउजेंड वॉट यानी फाइव के वी, ठीक है। और जो नाइन्टी वन एम्पियर है, ये कौन सा करंट है आपका, आई नॉट करंट है, आई नॉट दे दिया इसने नाइन्टी वन एम्पियर। और कितने वोल्टेज पे ये परफॉर्म हो रहा है, वोल्टेज है आपका टू ट्वेंटी वोल्ट, ठीक है। यानी कि यहाँ पे ये इलेवन हंड्रेड नहीं तो हम परफॉर्म कर रहे हैं टू ट्वेंटी वोल्ट पे, टू ट्वेंटी वोल्ट। इतनी चीज़ क्लियर है आपकी। और इसने बोला कि आप आई डब्ल्यू निकालिए, बिकॉज यही तो आपका है, ठीक है, कोर लॉस कंपोनेंट। इसका पूछा है, करंट का पूछा है। कोर लॉस कंपोनेंट यहाँ पे करंट कौन सा होता है, ये वाला, ठीक है, ये आपका एक्साइटिंग करंट होता है। तो देखो सिंपल इसको सॉल्व कैसे करते हैं, देखो जो आपका कोर लॉस है, ठीक है, पी आई किसकी वजह से हुआ, I W square into R W, ठीक है, इसी की वजह से हुआ है। या तो इनको आप ऐसे निकाल सकते हो कोर लॉस, या फिर सिंपली क्या कर सकते हो, जो भी यहाँ से वोल्टेज है यानी कि टू ट्वेंटी वोल्ट इंटू जो भी ये करंट है आई डब्ल्यू, क्लियर है। देखने से पता चल रहा है ऐसे लॉस निकालोगे तो यहाँ से अगर मेरे को आई डब्ल्यू की वैल्यू निकालनी है तो क्या होगी, पी आई देखो दे दिया फाइव थाउजेंड, ठीक है, और मेरे को ये वोल्टेज हो गया टू ट्वेंटी, तो ये आपका आंसर आ जाएगा ट्वेंटी टू पॉइंट सेवन एम्पियर, यानी कि बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर। बेसिकली जो लॉसेज होते हैं ना वो क्या होता है, या तो वोल्टेज इंटू करंट, ठीक है, या फिर आई स्क्वायर आर। तो हमें पता है कि ये आर डब्ल्यू ही लॉसेस के लिए रेस्पॉन्सिबल है। मेरे को ये पता है इसके अक्रॉस वोल्टेज है टू ट्वेंटी, इसके थ्रू करंट है आई डब्ल्यू, तो मैंने सिंपली यहाँ पे क्या कर दिया, वोल्टेज इंटू करंट। क्लियर है चीज़। A single phase ten K V A fifty hertz transformer with one K V primary winding draws point five ampere and fifty five watt at rated voltage and frequency on no load, ठीक है। जो पहला ट्रांसफार्मर जो दिया है इस क्वेश्चन में, ठीक है, ये आपका नो लोड पे, यानी कि ये जो करंट दिया आपको ये क्या हो गया आई नॉट, और ये जो लॉसेस दिए ये आपके हो गए कोर लॉस। क्लियर है इतनी चीज़। Second transformer has a core with all its linear dimension root two times of first के, ठीक है, सारी जो डायमेंशन थी सेकंड ट्रांसफार्मर की वो रूट टू टाइम्स है फर्स्ट के कंपेयर में। क्लियर इतनी चीज़। The core material and lamination of the thickness are same. The primary winding of both the transformer have same number of turns. If a rated voltage of 2 kV 50 Hertz is applied to the primary of the second transformer, then the no load current and power respectively are. ठीक है, नो लोड करंट निकालना और पावर निकालनी है सेकंड ट्रांसफार्मर के केस में। चीज़ क्लियर इतनी। क्वेश्चन में क्या हो रहा है, स्केलिंग हो रही है, ठीक है, स्केलिंग। तो देखो स्केल का मतलब क्या होता है कि आपने क्या किया, डायमेंशन को चेंज कर दिया, ठीक है, डायमेंशन डायमेंशन चेंज, ठीक है। आपके क्वेश्चन में अगर डायमेंशन चेंज हो जाए इसका मतलब है कि आपने स्केलिंग की है, ठीक है। देखो लेट बेसिकली एक फैक्टर लेके चलता हूँ, उससे पहले आपको सारे फॉर्मूले डेराइव करवा देता हूँ, ठीक है, फिर ये क्वेश्चन कर लेंगे हम। तो देखो let the scale.
Scale is by X factor, ठीक है, यानी एक्स फैक्टर से आपकी स्केलिंग हो रही है, ठीक है। फिलहाल इस क्वेश्चन में क्या दिया है, रूट टू टाइम्स हो रही है, फिलहाल हम एक्स मान के चल रहे हैं, ठीक है। अब देखो आपकी जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी और जो मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी होगी, ठीक है, ये आपकी रहेगी कांस्टेंट, ठीक है। अब इसको कांस्टेंट करने के लिए हमारी जितनी भी डायमेंशन है अदर डायमेंशन, जैसे कि लेंथ, ठीक है, विड्थ और आपकी हाइट, ये जो अदर अदर दूसरी डायमेंशन है ये सारी भी सेम फैक्टर से स्केल्ड हो जाएगी, ठीक है। यानी कि ये आपकी हो जाएगी एक्सएल, ठीक है, विड्थ आपकी हो जाएगी एक्स डब्ल्यू और जो हाइट है ये आपकी हो जाएगी एक्स एच। क्लियर है? यानी कि आपकी जो ये डायमेंशंस है ये क्या हुई, scaled by X factor. Clear है इतनी चीज़? तो यहाँ पे देखो ये चीज़ समझ गए। अब देखो आपका जो करंट होता है, ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट देखो, जैसा फर्स्ट देखते हैं आई नॉट के बारे में। देखो जो नो लोड करंट होता है ये आपको पता है कि दो चीज़ से बना होता है, एक आपको होता है आई डब्ल्यू, एक होता है I am, ठीक है। जो I W current है ये आपका स्केल हो जाएगा, बिकॉज डायमेंशन को स्केल कर रहे हो, तो ये आपका हो जाएगा स्केल बाय एक्स फैक्टर, ठीक है, और ये आपका हो जाता है स्केल बाय एक्स फैक्टर, यानी दोनों ही सेम फैक्टर से स्केल होते हैं। ये चीज़ क्लियर है। अब देखो दूसरा पॉइंट, जो कोर लॉस है यानी पी कोर, ठीक है, ये आपका सिंपली डिपेंड करता है आपके वॉल्यूम पे, वॉल्यूम पे, ठीक है। तो अब वॉल्यूम पे डिपेंड करता है, तो यानी कि आपका जो कोर लॉस है, ठीक है, ये जो स्केल्ड होगा ये आपका हो जाएगा एक्स क्यूब, ठीक है। यानी पहले जो भी कोर लॉस था, जैसे फर्स्ट ट्रांसफार्मर में कोई कोर लॉस था, ठीक है, अब उसको हमने स्केल कर दिया, ठीक है। तो ये आपको मैं इस क्वेश्चन से समझा दूंगा कोर लॉस वाला, ठीक है। फिलहाल आप बस ये देखो कोर लॉस जो है वो स्केल्ड हो जाता है एक्स क्यूब से, ठीक है। और देखो थर्ड पॉइंट, अगर आपको के वी ए पूछे, एक सेकंड को पहले करंट को देखते हैं, रेटेड करंट, ठीक है। जो आई रेटेड करंट है ये आपकी स्केल्ड हो जाती है एक्स स्क्वायर से, ठीक है। फोर्थ देखो, जो आपकी वी रेटेड है, वी यानी जो वोल्टेज है ये आपकी स्केल्ड हो जाती है एक्स स्क्वायर से। और जो फिफ्थ लास्ट है के वी ए रेटिंग, ठीक है, के वी ए। तो देखो के वी ए रेटिंग क्या होता है, वोल्टेज और करंट दोनों से बना होता है, तो एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर, तो ये हो जाता है आपका एक्स की पावर फोर। ये चीज़ क्लियर रहती। अब देखो यहाँ पे ध्यान से समझना, इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चल रहा है, ठीक है। क्वेश्चन में हमें दिया कि जो आपका आई ओ वन है, ठीक है, फर्स्ट ट्रांसफार्मर के लिए नो लोड करंट है पॉइंट फाइव एम्पियर, ठीक है, और जो कोर लॉस है यानी पी ओ वन, ठीक है, ये क्या है, कोर लॉस है, ये हमें दिया फिफ्टी फाइव वॉट।
यही दिया, देख सकते हो ये रहा, ठीक है। नो लोड पे है ना, तो नो लोड पे जो लॉसेस होंगे वो कोर लॉस होंगे, यहाँ तक आपका क्लियर होगा, ठीक है। इसने बोला कि आपने जो डायमेंशन की है, यानी कि जो डी टू, ठीक है, यानी सेकंड ट्रांसफार्मर की जो डायमेंशन है वो आपकी है root two times of D one, साफ साफ बोला है, क्लियर है। तो यहाँ पे आपका जो स्केल्ड है यानी एक्स कितना किया आपने, रूट टू टाइम्स, ये चीज़ क्लियर है। तो देखो इस केस में आपका नो लोड करंट जो सेकंड ट्रांसफार्मर है वो कितना होता है, सिंपली जो आपका फैक्टर है उसी से स्केल होगा, यानी x into I O one, ठीक है। एक्स की वैल्यू कितनी है, root two times into zero point five ampere, ठीक है। तो ये आपको मिल जाएगा जीरो पॉइंट सेवन एम्पियर, ठीक है। दूसरा इसने पूछा है पावर, यानी पावर मतलब कोर लॉस पूछे, ठीक है। तो देखो जो कोर लॉस है यानी पी ओ टू, ये कितने फैक्टर से स्केल होता है आपका, एक्स क्यूब के, बिकॉज यहाँ पे वॉल्यूम है ना, कोर लॉस वॉल्यूम पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो आपने अगर एक्स फैक्टर से स्केल किया है इसको, तो वॉल्यूम तो सिंपली क्या होता है, क्यूब होता है, ठीक है। X into x into x, x cube हो गया, x cube into P zero one जो फर्स्ट केस में था, तो ये आपका हो जाएगा रूट टू का क्यूब इंटू फिफ्टी फाइव, ठीक है, जो दे रखा है मैं, तो ये आपको मिल जाएगा one fifty five point five six watt, clear है। अगर मेरे को पूछा होता लेट्स से के वी ए, ठीक है, यानी कि रेटिंग पूछी होती, यानी के वी ए जो फर्स्ट सेकेंड केस में, ठीक है, सेकेंड केस में पूछा होता तो क्या हो जाती, सिंपली एक्स की पावर फोर इंटू जो भी आपकी के वी ए है जो फर्स्ट केस में है, ठीक है, फर्स्ट ट्रांसफार्मर के लिए, ये मैं ऑलरेडी दे रखी है, देखो टेन के वी ए, ठीक है। तो यहाँ से इसको सॉल्व करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, रूट टू की पावर फोर, तो ये हो गया फोर इंटू टेन, ठीक है। तो ये मेरे को मिल जाएगा, ये हो जाएगा आपका root two into root two यानी two, root two into root two two, यानी टू इंटू टू फोर, तो ये मेरे को मिल जाएगा फोर्टी के वी ए, ठीक है। तो जो भी चीज़ पूछे आप इजीली निकाल सकते हो। तो देखो जो सेकंड केस में नो लोड करंट है वो तो हो जाएगा पॉइंट सेवन, अगर कोर लॉस की बात करते हो तो वो हो जाएगा one fifty five point five six, ठीक है। और जो के वी ए रेटिंग की पूछे तो फोर्टी, ठीक है। तो आपका आंसर क्या होगा, बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो बस आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि स्केलिंग करते टाइम आपके जो फैक्टर्स हैं वो कैसे क्या क्या चेंज होते हैं, ठीक है। तो ये सिंपली आपके फैक्टर है और ये आपका आंसर, क्लियर है चीज़। तो यहाँ पे देखो रूट टू टाइम्स था, अगर यहाँ पे टू टाइम्स होता, फाइव टाइम्स होता, कितने भी टाइम्स अगर स्केल करें आप सिंपली क्या करोगे, एक्स की वैल्यू वो रख देना, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है।
A thousand volt four hundred volt power transformer has a nominal short circuit voltage forty percent, which one of the following statement is correct. तो यहाँ पे देखो क्या है, शॉर्ट सर्किट टेस्ट, ठीक है। शॉर्ट सर्किट टेस्ट कहाँ परफॉर्म होता है, फ्रैक्शन ऑफ रेटेड वोल्टेज, जो भी आपका रेटेड वोल्टेज है उसके फ्रैक्शन पे ये परफॉर्म होता है, ठीक है। और कौन सी साइड परफॉर्म होता है, हाई वोल्टेज साइड, यानी कि थाउजेंड वोल्ट की तरफ। तो यहाँ से आप अगर देखते हो तो ये कितना मिला, फोर्टी परसेंट है, ठीक है, यानी forty by hundred into thousand, ये आपको कितना मिलेगा, फोर हंड्रेड वोल्ट। यानी आपका ये शॉर्ट सर्किट टेस्ट है ये कहाँ परफॉर्म होगा, फोर हंड्रेड वोल्ट पे परफॉर्म होगा। ये चीज़ क्लियर है आपकी। तो ऑप्शन देखते रखो, पहला क्या है, a voltage of four hundred volt appear across the secondary terminal, ठीक है। दूसरा देखो, a voltage of sixteen volt appear, ये तो गलत ही है, सिक्सटीन तो होगा ही नहीं। When the secondary terminal are short circuited, ठीक है, यानी जब सेकेंडरी टर्मिनल को शॉर्ट करोगे तो the rated current flows at primary side, ठीक है, at the primary side at a primary voltage of four hundred volt, सही है। कहाँ परफॉर्म होता है, फ्रैक्शन ऑफ रेटेड वोल्टेज और रेटेड करंट, क्लियर है। और ओपन सर्किट में जस्ट अपोजिट होता है, उसमें होता है कि रेटेड वोल्टेज और जो करंट होता है वो होता है नो लोड करंट, ठीक है। यानी सी ऑप्शन आपका बेस्ट चॉइस रहेगी, ये आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर है चीज़। A ten K V A four hundred volt two hundred volt single phase transformer with ten percent impedance draws steady short circuit line current of, ये बताना है, ठीक है। तो पहले देखो रेटिंग, देखो रेटिंग आपकी क्या है यहाँ पे, टेन के वी ए, क्लियर है। अब देखो आपको पता है कि जो रेटिंग है इसको क्या लिखते हो, सिंपली वोल्टेज इंटू करंट, ठीक है। और ये करंट क्या होता है, रेटेड करंट होता है, और वोल्टेज भी आपका रेटेड वोल्टेज होता है, ठीक है। तो यहाँ से अगर मेरे को रेटेड करंट निकालना है यानी आई रेटेड, वो क्या होगा, जो भी एस है उसको वोल्टेज से डिवाइड करूँगा। एस मेरे को दिया है थाउजेंड, हो गया थाउजेंड, ठीक है। और आपका जो वोल्टेज है ये मेरे को दे दिया फोर हंड्रेड, तो ये मेरे को कितना मिलेगा, ट्वेंटी फाइव एम्पियर। ये चीज़ क्लियर है, ये मैंने रेटेड करंट निकाला है, ठीक है। अब देखो इसने मेरे को बोला है कि इम्पेडेंस, ठीक है, कितना दिया है, यानी परसेंटेज जेड, ये मेरे को दे दिया टेन परसेंट। अब मैंने बताया था जब भी आप परसेंटेज में दें तो वो कौन सी वैल्यू होती है, पर यूनिट वैल्यू होती है। क्लियर है चीज़। अब मेरे को निकालना क्या है, शॉर्ट सर्किट करंट, तो देख लो steady state short circuit line current, ठीक है। तो देखो जो आपका शॉर्ट सर्किट करंट होता है उसका सिंपल पावर सिस्टम, पावर सिस्टम में आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा, I rated upon percentage Z, ठीक है। बट सिंस किसमें दिया इसने आपको एम्पियर में दिया है, तो हमें परसेंटेज में नहीं चाहिए, तो ये आपका हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो ये आपका कितना हो जाएगा देखो ट्वेंटी फाइव डिवाइडेड बाय ये आपका दिया टेन, ये इंटू हंड्रेड, ये आपका आ गया ट्वेंटी फाइव एम्पियर, यानी शॉर्ट सर्किट करंट कितना आएगा टू फिफ्टी एम्पियर। तो ये जो शॉर्ट सर्किट करंट है इसको हम फॉल्ट करंट भी बोलते हैं, और ये शॉर्ट सर्किट फॉल्ट में होगा, फॉल्ट करंट। क्लियर है। अब देखो यहाँ पे सेम चीज़ अगर आपको पूछी होती <clears throat> पूछी होती कि शॉर्ट सर्किट एमवीए बताइए, ठीक है, उसके लिए फॉर्मूला क्या बन जाता है, सिंपली आपकी जो भी रेटेड एमवीए है, रेटेड एमवीए, ठीक है, divided by percentage Z, percentage का मतलब पर यूनिट, ठीक है। एक और फॉर्मूला बनता है short circuit MVA equals to यहाँ पे केवी का स्क्वायर, ठीक है, जो भी वोल्टेज है उसका स्क्वायर डिवाइडेड बाय आपका जेड। अब ये आप पे जेड किस में आएगा, ओम में, ठीक है। तो ये दोनों ही फॉर्मूले भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लियर है। शॉर्ट सर्किट एमवीए पूछे तो ये फॉर्मूला यूज करना, अगर शॉर्ट सर्किट करंट पूछे तो ये वाला फॉर्मूला। और twenty K V two thousand volt slash two hundred volt single phase transformer has name plate leakage impedance कितना है, eight percent. Voltage required to be applied on the high voltage side to circulate full load current with the low voltage winding short circuited will be. अब देखो सिंपली शॉर्ट सर्किट टेस्ट की बात हो रही है, ठीक है, अगेन शॉर्ट सर्किट टेस्ट आ गया। अब देखो शॉर्ट सर्किट टेस्ट क्या होता है, simply five to eight percent of rated voltage, यानी जो शॉर्ट सर्किट टेस्ट है वो आपका कहाँ परफॉर्म होगा, ठीक है, हाई वोल्टेज साइड की तरफ परफॉर्म होगा। और जो हाई वोल्टेज की जो वैल्यू होगी वो कितनी होगी, फाइव टू एट परसेंट ऑफ जो भी रेटेड वोल्टेज है, five to eight percent of rated voltage. Clear है। तो देखो इसीलिए हमें ये क्वेश्चन में पूछा है, देखो एट परसेंट इंपेडेंस है, ठीक है, और रेटेड कितना है टू थाउजेंड, तो टू थाउजेंड का एट परसेंट कितना होगा, ये आपका आ जाएगा वन सिक्सटी वोल्ट। यानी आप हाई वोल्टेज साइड में जब वन सिक्सटी वोल्ट दोगे तब आपका फुल लोड करंट फ्लो हो जाएगा उसमें स्टार्ट, ठीक है, और आप इजीली शॉर्ट सर्किट टेस्ट को परफॉर्म कर सकते हो। यानी सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। In a single phase transformer the magnitude of leakage reactance is twice that of resistance of both primary and secondary winding. With the secondary short circuited the input power factor is. तो देखो इसने बोल दिया कि आपका जो रेजिस्टेंस है वो क्या है, सॉरी रिएक्टेंस है वो क्या है, ट्वाइस ऑफ रेजिस्टेंस। तो देखो लेट करते हैं, लेट आपका जो रेजिस्टेंस है, ठीक है, इसकी वैल्यू है वन ओम, ठीक है। तो आपका जो एक्स है, एक्स की वैल्यू किसने क्या दी है, टू टाइम्स ऑफ आर, तो ये वैल्यू हो गई आपकी टू ओम, ठीक है। सिंपली पावर फैक्टर निकालना है, तो कॉस फाई क्या होता है, आर बाय जेड, ठीक है। तो आर की वैल्यू तो हमें पता है, डिवाइडेड बाय जेड क्या हो जाएगा, आर का स्क्वायर प्लस एक्स का स्क्वायर रूट में, तो ये वैल्यू कितनी मिल जाएगी, देखो वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर, तो ये आपका आ जाएगा फाइव, यानी वन बाय रूट फाइव आपका ये पावर फैक्टर हो जाएगा। क्लियर है चीज़। यहाँ पे देखो ये जो दिया था ना लीकेज रिएक्टेंस और ये आपका दोनों के लिए प्राइमरी और सेकेंडरी, ठीक है, यानी दोनों का सेम है। तो आपका आंसर क्या हो गया, one by root five. During short circuit test the core losses are negligible. हम ऐसा क्यों करते हैं कि कोर लॉस को नेग्लिजिबल कर देते हैं जब शॉर्ट सर्किट टेस्ट को परफॉर्म करते हैं, ठीक है। तो देखो जो आपका शॉर्ट सर्किट टेस्ट है, ठीक है, ये होता है आपका five to eight percent of rated voltage, यानी जो भी आपका रेटेड वोल्टेज है उसकी फाइव टू एट परसेंट पे ही हम इस टेस्ट को परफॉर्म करते हैं। अब ये वोल्टेज इतना कम है ना, इतना कम है, फाइव टू एट परसेंट है सिर्फ, तो इसकी वजह से आपका जो फ्लक्स है in core, flux in core, ठीक है, इज स्मॉल. जो आपका कोर में जो फ्लक्स है वो बहुत कम होता है, ठीक है, वोल्टेज बहुत कम है उस वजह से आपका फ्लक्स भी बहुत कम होता है, ठीक है। अगर देखो फ्लक्स बहुत कम है तो आपका जो आयरन लॉस है ये भी आपके बहुत स्मॉल है, वेरी स्मॉल, ठीक है, बहुत कम होते हैं, उस वजह से हम इसको नेग्लेक्ट करके चलते हैं। तो क्या है, the voltage applied across the high voltage side is a fraction of its rated voltage, so is the mutual flux. Clear है चीज़। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, while performing the open circuit test and short circuit test on a transformer to determine parameters to determine parameters the status of low voltage winding and high voltage winding will such that. तो जब आप ओपन सर्किट की बात करते हो तब आपकी जो लो वाइंडिंग होती है यानी लो वोल्टेज वाली, तो, तो हम क्या करते हैं, सिंपली परफॉर्म करते हैं इस पर, ठीक है। तो ये आपका होता है परफॉर्म परफॉर्म, और जो हाई वोल्टेज वाली वाइंडिंग होती है, ठीक है, इसको हम रखते हैं ओपन। और जब आप शॉर्ट सर्किट टेस्ट की बात करते हो तब आपका क्या रहता है कि जो लो वोल्टेज वाइंडिंग है उसको तो हम रखते हैं शॉर्ट शॉर्ट, ठीक है, और जो हाई वोल्टेज वाली वाइंडिंग है इस पर हम करते हैं परफॉर्म टेस्ट को, ठीक है। और जिस साइड परफॉर्म करते हैं हम इक्विपमेंट उस साइड ही लगाते हैं, वाट मीटर वगैरह। इसका आंसर क्या हो जाएगा, देखो in open circuit high voltage is open, ठीक है, और short circuit low voltage winding is short, यानी बी ऑप्शन आपका correct answer. One K V A two hundred volt slash hundred volt fifty hertz single phase transformer gave the following test result at fifty hertz frequency, ठीक है। रिजल्ट क्या दिया है, देखो ओपन सर्किट में ये दे दिए, शॉर्ट सर्किट में ये दे दिए। It assume that the no load loss component are equally divided, equally divided. इसका मतलब क्या है कि आपका ये जो लॉस है, ठीक है, ये आपको इसने दिया है P I, ठीक है, बिकॉज ओपन सर्किट टेस्ट है और ओपन सर्किट टेस्ट में क्या होता है, सिंपली आपको जो भी लॉस देता है वो लॉस कौन से होते हैं, आयरन लॉस होते हैं या फिर जिसको कोर लॉस बोलते हैं। इसने बोला ये जो लॉसेस है ये इक्वली डिवाइड है। इसका मतलब क्या है, देखो जब आप कोर लॉस की बात करते हो इसको आप लिखते हो पी ई प्लस पी एच, ठीक है। अब इसने बोला कि इसकी वैल्यू है ट्वेंटी वॉट, ट्वेंटी वॉट, ठीक है। और इसने बोला कि जो लॉसेस है पी ई और पी एच, इन दोनों के बीच में ये ट्वेंटी वॉट इक्वली डिवाइड है। तो यहाँ से क्या पता चला कि आपका जो पी ई है ये आपका है टेन वॉट, ठीक है, और जो आपका पी एच है यानी हिस्टेरेसिस लॉस ये आपका है टेन वॉट, क्लियर, बिकॉज दोनों को ऐड करते क्या मिल जाएगा twenty watt. The above test were conducted were then conducted on the same transformer at forty hertz. Second time हमने क्या किया, इस सेम टेस्ट को फोर्टी हर्ट्ज पे ट्रांसफॉर्म परफॉर्म किया, तब आपको ये डेटा मिला, ठीक है। अब इसमें बताना है कि डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू की वैल्यू क्या होगी, ठीक है, ये चीज़। तो यहाँ पे समझो पहले जो आपका शॉर्ट सर्किट टेस्ट होता है, ठीक है, शॉर्ट सर्किट टेस्ट, ठीक है, एट लो वोल्टेज पे करो, ठीक है, या फिर short circuit test at high voltage पे करो, हाई वोल्टेज पे, ठीक है। दोनों ही केस में आपके जो लॉसेस मिलेंगे वो सेम मिलेंगे, क्लियर है चीज़। तो इस केस में तो ये क्या हो गया कि जो आपका डब्ल्यू टू है, ठीक है, डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू निकालने को बोला है, तो डब्ल्यू टू तो हो जाएगा जो पहले मिला, पहले कितना है शॉर्ट सर्किट के लिए ट्वेंटी फाइव, तो डब्ल्यू टू की वैल्यू तो हो जाएगी फिक्स ट्वेंटी फाइव वॉट, क्लियर है। अब हमें निकालना है डब्ल्यू वन, तो अब यहाँ पे समझना, ठीक है, यहाँ पे क्या आपका हंड्रेड वोल्ट एंड आपका फिफ्टी हर्ट्ज, क्लियर है। और हंड्रेड वोल्ट ही आप देख सकते हो लो वोल्टेज साइड है और ओपन सर्किट को हम लो वोल्टेज साइड की तरफ परफॉर्म करते हैं। इस केस में जो वी बाई एफ है कितना है, हंड्रेड बाई फिफ्टी, यानी कि टू है, ठीक है, यही है वी बाई एफ। अब इस केस में देखो यहाँ पे कितना वोल्टेज है वन सिक्सटी, ठीक है, बट यहाँ पे देख सकते हो वन सिक्सटी क्या है आपका हाई वोल्टेज है, बट ओपन सर्किट कहाँ परफॉर्म होता है, लो वोल्टेज की साइड, यानी कि अगर ये आपकी हाई वोल्टेज साइड है और ये लो वोल्टेज साइड है, ठीक है, तो ये हमें पता है कि 160 वोल्ट है, ठीक है, और ये लो वोल्टेज साइड है। सिंस ओपन सर्किट है लो वोल्टेज साइड की तरफ परफॉर्म होगा तो हमें लो वोल्टेज साइड वाले वोल्टेज पता होने चाहिए, ठीक है। और देखो ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो यहाँ से आप निकाल सकते हो क्या है, two hundred ratio hundred, because same transformer पे परफॉर्म हो रहा है टेस्ट, तो, तो ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो क्या हो जाएगी यहाँ से देखोगे तो ये आपका है टू हंड्रेड स्लैश हंड्रेड, ठीक है। तो यहाँ से अगर मेरे को लो वोल्टेज का वैल्यू निकालनी है तो क्या होगी वन सिक्सटी बाई एल वी, ठीक है, equals to two hundred divide by hundred, यानी यहाँ से लो वोल्टेज कितना आया देखो ये मेरे को मिल गया एट्टी वोल्ट, क्लियर है इतनी चीज़। तो यहाँ पे समझो एट्टी वोल्ट, ठीक है, इस केस में फ्रीक्वेंसी कितनी फोर्टी हर्ट्ज, यानी कि क्या हो गया एटी बाय फोर्टी, कितना मिला ये टू। तो देखो पहले वी बाई एफ क्या था टू, बाद में वी बाई एफ क्या है टू, यानी वी बाई एफ क्या है सेम। तो इस क्वेश्चन में केस क्या है सेम वी बाई एफ वाला, ठीक है, यानी वी बाई एफ दोनों केस में सेम है। तो अब आपको पता है कि जब सेम होता है तब जो आयरन लॉस होते हैं वो तो होते हैं फ्रीक्वेंसी के स्क्वायर के, ठीक है, आयरन लॉस मतलब एडी करंट लॉस, और जो हिस्टेरेसिस होते हैं वो फ्रीक्वेंसी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। तो यहाँ पे समझो अगर मेरे को पी ई टू निकालना है सेकंड केस के लिए, ठीक है, तो मेरे को पी ई वन पता होना चाहिए फर्स्ट केस का, इक्वल्स टू एफ टू का स्क्वायर डिवाइडेड बाय एफ वन का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से सिंपली देखो पी टू क्या निकल जाएगा, पी ई वन कितना आपका, ये पी ई वन है, ठीक है, फर्स्ट केस वाला, ये दोनों वन वन होंगे, ये आपका हो गया टेन इंटू एफ टू कितना है फोर्टी हर्ट्ज, एफ वन कितना है फिफ्टी हर्ट्ज, इनका क्या है स्क्वायर। तो यहाँ से पी ई टू कितना मिल जाएगा आपको सिक्स पॉइंट फोर वॉट, ठीक है। वैसे हिस्टेरेसिस निकालते हैं तो हिस्टेरेसिस के लिए देखो ये हो जाएगा P H two divide by P H one और ये हो जाएगा F two by F one. तो यहाँ से सिंपली पी एच टू निकाल सकते हो, P H two equals to P H one कितना है टेन, एफ टू कितना है फोर्टी, एफ वन है फिफ्टी। सॉल्व करते हैं इसको सिंपली, ये आपको आ जाएगा एट वॉट. तो टोटल आयरन लॉस कितना हो गए, आयरन लॉस यानी सेकंड केस में, ठीक है, यानी कि डब्लू टू, एक सेकेंड, ये W one, because W two तो आपके कॉपर लॉस को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, शॉर्ट सर्किट है, डब्लू वन आपके ओपन सर्किट को कर रहा है, तो डब्लू वन होगा। तो ये कितना हो जाएगा आपका six point four eddy current loss plus hysteresis loss, तो ये आपको मिल जाएगा fourteen point fourteen point four watt. Clear है? तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, देखिए डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। क्लियर है चीज़? तो आज के लिए बस इतना ही करेंगे, बाकी क्वेश्चन हम अगली वीडियो में करेंगे। Thank you very much.